Hello and welcome guys, very very warm welcome everyone. आप सबका तहे दिल से स्वागत है हमारे आज के सेशन में। आज की तारीख है ट्वेंटी सिक्स ऑफ सितंबर। मेरा नाम है kush pandey, आप देख रहे हैं Explained By kush। आज की तीन बड़ी खबरें। पहली बड़ी खबर है, कल के दिन शाम को सात बजे माननीय प्रधानमंत्री ने अनवेल किया पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी का सबसे बड़ा स्टैचू, जो कि बीजेपी हेडक्वार्टर्स दिल्ली के सामने जो पार्क है जिसका नाम दीनदयाल उपाध्याय पार्क है, वहाँ पर इनॉग्रेट किया, जिसका टोटल हाइट है आपका बहत्तर फीट या सेवेंटी टू फीट। इसके अलावा यूएस के जो एनवॉय हैं उन्होंने कंफर्म किया है कि जो five eyes intelligence जो एक ग्रुपिंग है यूएस, यूके, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया का, उसने ही इंटेलिजेंस प्रोवाइड की थी अगेंस्ट इंडिया और उसमें पुख्ता सबूत जो हैं वो मौजूद हैं। इसके अलावा दोस्तों एशियन गेम्स की बात करें तो हमने बेहतर परफॉर्मेंस करना शुरू कर दिया है। कुल मिलाकर डे टू तक टोटल बात करें तो हमें मिल चुके हैं इलेवन मेडल्स, जिसमें दो गोल्ड हैं, एक शूटिंग से आया है, एक आपका आया है विमेंस क्रिकेट से, जहां पर श्रीलंका को इंडिया ने फाइनल्स में हरा दिया और पहली बार हमने क्रिकेट में गोल्ड मेडल जीता है एशियन गेम्स के अंदर। दोस्तों ये सेशन इंपॉर्टेंट इसलिए भी होता है बिकॉज यहाँ पर हम स्टेटमेंट टाइप एमसीक्यूज कराते हैं आपको और साथ ही में माइंड मैप्स आपको देते हैं जो कि उस करंट अफेयर को और आसानी से याद करने में आपकी हेल्प करते हैं। आते हैं हमारे आज के पहले होमवर्क पे। एनजीटी ने ऑर्डर किया है ban on cruise ships operating on water bodies of which state. Answer रहेगा इसका मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में जो आपका भोज वेटलैंड है, उस भोज वेटलैंड पे ये ऑपरेशंस हो रहे थे क्रूज शिप्स के, जिन पर सवाल पूछा है एनजीटी ने to the Madhya Pradesh government. कौन से स्टेट के चीफ मिनिस्टर को दिया गया है the Lee Kuan Yew exchange fellowship? तो ये दिया गया है असम के हिमंता बिस्वा शर्मा जी को। ली कुआन यू जो है वो एक तरह से फाउंडिंग फादर हैं सिंगापुर के और उनकी फेलोशिप जो है वो दी गई है to the Assamese prime minister. Uh, कौन सा स्टेट है जिसने अनाउंस किया मुख्यमंत्री श्रमिक कल्याण योजना? उसका आंसर है अरुणाचल प्रदेश। अभी यहाँ पर आ, कल के दिन आ, तेजू एयरपोर्ट जो है आ, उसको उसको फिर से ओपन किया गया है और उसमें नए फीचर्स को, नए फैसिलिटीज़ को ऐड किया गया है। Uh, कौन से कंट्री ने एनफोर्स किया है EU ban on all Russia registered passenger cars entering the country? उसका जवाब रहेगा आपका पूर्ण। आखिरी में डाका इनमें से कौन से स्टेट से संबंधित है? Deferred action for children arrivals, answer है यूएसए। बेसिकली ऐसे बहुत बड़ी संख्या है जो कि यूएस में रहती है जिनके पास प्रॉपर वीज़ा नहीं है, प्रॉपर सिटीजनशिप नहीं है, इनफैक्ट वो वहाँ पर इनवैलिड तरीके से रह रहे हैं, उनको लेकर डाका का आपका एक्ट है। अगर हम यूएसए की बात करें तो एक नंबर आया है दोस्तों, पिछले तीन महीनों में नब्बे हज़ार स्टूडेंट वीज़ास इशू किए हैं यूएसए ने टू इंडियन स्टूडेंट्स, ठीक है। और ये पिछले 90 डेज का डेटा जो है वो हमारे सामने आया है। जहां एक तरफ यूएस का जो पड़ोसी है कनाडा, उसको लेकर इंडिया के मसले बढ़ चुके हैं, इंडिया ने वीज़ास देना, डिप्लोमेट बुलाना मना कर दिया है और अब यूएसए जो है वो अपने राह पे, उसके साथ हमारे संबंध, हमारे रिलेशनशिप ऑल टाइम हाई पे हैं। और एक बहुत ही मस्खरी सी बात लेकिन इंपॉर्टेंट है, पाकिस्तानी क्रिकेट टीम को वीज़ा मिल गए हैं, वो सत्ताईस तारीख को आके अपना पहला प्रैक्टिस मैच खेल सकते हैं।
आते हैं हमारे आज के पहले क्वेश्चन पे। इनमें से कौन सा स्टेटमेंट आपका करेक्ट है विद रिगार्ड्स टू मन की बात प्रोग्राम, जो कि संडे के दिन रेडियो पे डीडी पर जो है वो उसको उसको ब्रॉडकास्ट किया गया। मन की बात हंड्रेड फिफ्थ एपिसोड था इस बार। इसे शुरू किया गया था थर्ड अक्टूबर 2014 को, जब पीएम मोदी इसको होस्ट किए थे और उन्होंने एड्रेस किया था नेशन को एआईआर पे, डीडी नेशनल पे और डीडी न्यूज़ पे। पीएम ने यहाँ पर एक इटालियन सिंगर कैसांद्रा माइस पितपन का गाना बजाया और उन्होंने कहा कि कई भाषाओं में गाती हैं और 21 साल की हैं। इसके अलावा उन्होंने मेंशन किया घोड़ा लाइब्रेरी के बारे में, जो कि आपका नैनीताल उत्तराखंड में चल रही है। इन सब चीज़ों के बारे में उन्होंने मेंशन किया। अब इनमें से कौन सा स्टेटमेंट आपका करेक्ट है? A B and D, B B B and C, C है ए एंड सी या ऑल ऑफ द अबव. इनमें से जो करेक्ट है आपके वो आपका ए बी एंड डी है। सी जो है वो आपका गलत है दोस्तों, बिकॉज अगर हम सी की बात करें तो ये सिंगर जो है वो जर्मन सिंगर हैं, ना कि इटालियन सिंगर हैं। ठीक है, इनका गाना उन्होंने चलाया था और वो जर्मनी से बिलोंग करती हैं। नरेंद्र मोदी जी ने नाइन वंदे भारत ट्रेन्स को वर्चुअली फ्लैग ऑफ किया है। इन नाइन ट्रेन्स को इलेवन स्टेट्स में रन करेंगी। उस लिहाज से इनमें से कौन सा स्टेटमेंट आपका इन करेक्ट है, sorry, with regards to Vande Bharat Express. Kasaragod Thiruvananthapuram express जो है वो इंडिया की पहली ऑरेंज कलर की वंदे भारत एक्सप्रेस है। With the addition of nine Vande Bharat train अब टोटल संख्या है आपकी थर्टी फोर। एक अपग्रेड ये है कि जो रिक्लाइनिंग कैपेसिटी, रिक्लाइनिंग एंगल है सीट्स का, वो पहले आपका 17.31 डिग्रीज था, जिसे बढ़ाकर अब आपका 19.37 डिग्रीज कर दिया गया है। और इस ट्रेन का इनिशियल नाम, इसका टेस्ट नाम जो था वो ट्रेन 18 रखा गया था। तो ए एन बी सही है, बी एन सी सही है, ए एन सी सही है, या फिर option D all of the above, सारे के सारे स्टेटमेंट जो हैं वो यहाँ पर सही हैं। आंसर यहाँ पर दोस्तों रहेगा option number D, all of the above, सारे स्टेटमेंट्स आपके यहाँ पर सही हैं। इनमें से कौन सा स्टेटमेंट आपका करेक्ट है with regards to Indian smart cities conclave? Ministry of housing urban affairs ने ऑर्गेनाइज किया है India smart cities conclave at Brilliant convention centre Indore में, मध्य प्रदेश में छब्बीस सत्ताईस सितंबर को। द्रौपदी मुर्मू जी ने फैसिलिटेट करेंगे विनर्स को at the fourth at the third edition of the India smart cities awards contest सत्ताईस सितंबर को होगा। स्मार्ट सिटीज मिशन को लॉन्च किया गया 25 जून 2014 को और इसका एम है प्रोवाइड करना कोर इंफ्रास्ट्रक्चर, प्रोवाइड करना sustainable environment, decent quality of life and smart solutions. और एज ऑन डेट छः हज़ार प्लस प्रोजेक्ट्स आपके जिसका वर्थ है 1.1 लाख करोड़, उनको अप्रूव कर कंप्लीट कर दिया गया है। पूरा प्रोजेक्ट आपके इस साल 30 जून को कंप्लीट आपके हो गए हैं। तो ऑप्शंस आपके सामने A and B, B and C, A and C, all of the above. इनमें से कौन सा स्टेटमेंट आपका करेक्ट है? बहुत ही टिपिकल क्वेश्चन है बेटा, लेकिन ये लेवल अब पेपर का आ रहा है तो आप लोग खुद देख लो। आंसर यहाँ पर रहेगा ऑप्शन ए एंड डी, सिर्फ ए एंड डी सही है, बी सी आपके गलत हैं। अगर हम बात करें तो थर्ड एडिशन नहीं है, कौन सा एडिशन है आपका?
फोर्थ एडिशन इस बार जो है वो ऑब्जर्व किया जा रहा है और स्मार्ट सिटीज़ मिशन आपका 2014 में नहीं 2015 में आ रहा है। जो लोग वीडियो को देख रहे हैं या देखेंगे रिकॉर्डेड, आप लोग अगर ये क्वेश्चन देख के आपको लगा कि हाँ यार टफ क्वेश्चन है, प्लीज़ एक बार लिख दीजिएगा, थम्स अप कर दीजिएगा कमेंट सेक्शन, बस मैं इतना ही चाहता हूँ ताकि मैं समझ पाऊँ कि आप लोग तैयारी कर रहे हो, सही जगह पे कर रहे हो। आगे बढ़ते हैं। I two U two grouping ने रिसेंटली लॉन्च किया है एक कंबाइंड स्पेस प्रोग्राम। इनमें से इस लिहाज से कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है? स्टेटमेंट वन, इनिशिएटिव है इंडिया, इजराइल, यूके, यूएई का। अक्टूबर 2021 में से शुरू किया गया था जब अब्राहम अकॉर्ड साइन हुए थे इजराइल और यू, यू, सॉरी, इंडिया और इजराइल के बीच। It is also known as the western quad और यूएई ने इसको होस्ट किया था पहली बार आई टू यू टू की वाइस मिनिस्टीरियल मीटिंग। इनमें से एक ही स्टेटमेंट गलत है, वो है आपका option number A, India Israel UK नहीं होगा। यहाँ पर आपका दोस्तों जो होगा वो क्या होगा, वो आपका यूएसए होगा, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर <laughs> एक और स्टेटमेंट आपका गलत है और वो स्टेटमेंट आपका जो है, हाँ, जो स्टेटमेंट आपका जो है वो ऑप्शन बी भी है, बी भी गलत है आपका, बिकॉज यहाँ पर इंडिया के साथ नहीं, इसराइल ने यूएई के साथ अग्रीमेंट किया था जिसका नाम है अब्राहम अकॉर्ड, ताकि जो मिडिल ईस्ट के साथ रिश्ते हैं यूएई, अ, इसराइल के, उसे बेहतर करे। उसी को देखते हुए इनको जो है यहाँ पर साइन किया गया था। एक और बात याद रखिएगा, ये चारों जो मेंबर्स हैं इंडिया, इसराइल, यूएई, यूएसए, ये चारों आर्टेमिस अकॉर्ड के भी मेंबर्स हैं। और ये जो आर्टेमिस अकॉर्ड है बेसिकली ये एक मून एंड बियॉन्ड मिशन है यूएसए का, जिसमें next man and first women को वो मून में भेजेंगे और मून के बियॉन्ड मार्स तक के मिशन को प्लान करेंगे, जिसमें अब ये कंट्रीज भी इंडिया, इसराइल, यूएई, यूएसए, ये कंट्री अपार्ट फ्रॉम यूएसए, ये कंट्रीज भी अब इसके, अ, आर्टेमिस अकॉर्ड के मेंबर्स हैं। इंडिया का जो पहला हाइड्रोजन फ्यूल सेल बस है वो दिल्ली में शुरू हुआ है, इनॉग्रेट हुआ है। इनमें से किस मंत्री ने, अ, उसको इनॉग्रेट किया है? आंसर रहेगा ऑप्शन सी, हरदीप सिंह पुरी, जो कि minister of housing urban affairs हैं, ठीक है, उन्होंने इसको जो है अभी हाल ही में इनॉग्रेट आपका किया है। अच्छा, इनमें से कौन से वो, अ, मिनिस्टर हैं जिन्होंने जो भारत का, अ, वुमेन रिजर्वे-, जो भारत का विमेन रिजर्वेशन बिल है, अ, जो, अ, नारी वंदन, अ, अधिनियम जो है आपका वो है, वो किसने की नारी शक्ति अधिनियम? आंसर है उसका ऑप्शन डी, अर्जुन राम मेघवाल। क्यों किया? बिकॉज भारत के लॉ मिनिस्टर तो यही है ना। अच्छा, इसके अलावा, अ, जो एक इंडियन सी फेयरर्स को अलाउ किया जाएगा कि वो पोलर आर्कटिक वाटर्स में ट्रेन कर सकते हैं, ये अग्रीमेंट रशिया जाके इनमें से किस किन्होंने किया है, तो उसका आंसर रहेगा option number A, that is Sarbananda Sonowal, उन्होंने इस अग्रीमेंट को किया। इसके अलावा दोस्तों भारत के जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर हैं, भारत के जो इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर हैं श्री अनुराग सिंह ठाकुर, उनको विजिट करना था चाइना, वहाँ पर जो एशियन गेम्स हैं, लेकिन तीन इंडियन एथलीट्स को जो कि इंडिया का स्टेट, भारत का स्टेट अरुणाचल से बिलोंग करते हैं, उनको वहाँ अलाउ नहीं किया गया, इसलिए वो वहाँ पर नहीं गए थे।
उस वजह से भी न्यूज़ में है। एशियन गेम्स की बात करें तो एशियन गेम्स में अभी हाल ही में चाइना और सीरिया ने 12 अग्रीमेंट्स किए हैं, उस वजह से वो भी गेम्स न्यूज़ में। बाकी हम आगे बात करेंगे कि कैसे हमने वहाँ पर दो मेडल, दो गोल्ड मेडल जो है अपार्ट फ्रॉम टोटल 11 मेडल्स जीते हैं। अ, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट आपका करेक्ट है with respect to twenty fifth international sea power symposium? ISS जो है उसे होस्ट करता है US navy at US navy war college Newport Rhode Island में, और ये एनहांस करता है cooperation in like minded navies. Countries participate करती हैं US, Australia, Egypt, Fiji, Israel, Italy, Japan, Kenya, Peru, Saudi Arabia, Singapore, UK. Indian navy might participate in the rim of the Pacific exercise. In June 2016 वैसे भी इंडिया, यूएस ने इंडिया को अपना एक मेजर डिफेंस पार्टनर घोषित किया है। A N D, B N C, A N C या ऑल ऑफ द अबव, कौन सा स्टेटमेंट आपका यहाँ पर करेक्ट है? आंसर है सारे के सारे स्टेटमेंट यहाँ पर आपके करेक्ट हैं। लक्ष्मण राव इनामदार मेमोरियल लेक्चर इनमें से किस सिटी में ऑर्गेनाइज किया गया था? उसका आंसर है मुंबई। मैंने आपको बताया था ये मेंटोर हैं मोदी जी के, और, अ, इनकी और इस लेक्चर को दिया था श्री अमित शाह जी ने, जहां उन्होंने कहा कि आने वाले एक साल में तीन लाख, थ्री लाख प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटीज़ जो हैं वो इंडिया बनाई जाएंगी। वो दिन दूर नहीं है जब हर एक पंचायत में जो सबसे ग्रास रूट लेवल का सहकारी बैंक है, सबसे ग्रास रूट लेवल का कोऑपरेटिव बैंक है, वो वहाँ पर आपको मिलेगा। तो इस लिहाज से आंसर यहाँ पर मुंबई रहेगा। अब आते हैं आज के Current Affairs पे। सबसे पहले आते हैं आज की पहली खबर पे। एक 72 फीट का दीनदयाल उपाध्याय जी का स्टैचू को अनवेल किया है मोदी जी ने opposite the BJP headquarters in Delhi, जो कि दीनदयाल पार्क में उन्होंने दोस्तों जो है वो किया है। कॉपर एंड अलॉय से आपका बना है और इससे इसके जो आर्किटेक्ट हैं, स्कल्प्टर है, उनका नाम है राजेश भंडारी। ठीक है, इसका टोटल वेट आपका 40 टन का है, उसका हाइट जो है वो आपका 72 फीट का बताया जा रहा है। अगर हम बात करें आदरणीय दीनदयाल उपाध्याय जी की, तो इनकी पैदाइश हुई थी September 25, 1916 को मथुरा में, और ये भारतीय जनसंघ के को फाउंडर थे, जिसके बाद ही आपका बीजेपी बना। इनकी डेथ दोस्तों जो हुई वो हुई आपकी 11 फरवरी 1968 में मुगल सराय में। इनफैक्ट जो मुगल सराय का रेलवे स्टेशन है उस रेलवे स्टेशन का नाम भी इनके नाम पे कर दिया गया है। इनकी डेथ के बाद जो भारत के आने वाले समय के प्रधानमंत्री बने श्री अटल बिहारी वाजपेयी, वो दूसरे प्रेसिडेंट थे भारतीय जनसंघ के इनके बाद। ठीक है, इनको कहा जाता है जनसंघ को बनाने में, और साथ ही साथ इनके दो फिलोसफीज थे। एक था इंटीग्रल ह्यूमनिज्म, एकात्म आत्मवाद, और दूसरा था Antyodaya, uprooting the the lower layer, कि कैसे हम जो sorry uplifting the lower का द लोअर कार्डर, जो हमारे ऐसे देश के समाज है, ऐसे देश के लोग हैं जो अभी उनके पास मौके नहीं है, जो या तो अल्पसंख्यक वर्ग से आते हैं, जिनके पास अभी अवसर नहीं है, उनको कैसे हम ग्रो कराएं, उनको इन्होंने ही दोस्तों दिया था। इनको इस फिलोसफीज़ को जो अभी की मोदी सरकार है वो काफ़ी ज़्यादा फॉलो करती है।
फिर आते हैं दोस्तों, दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा Hindu temple outside of India बनेगा आपका यूएस में। ये टेंपल का नाम है स्वामीनारायणन अक्षरधाम टेंपल, जो कि आप दिल्ली में देखते हैं, उसी का टेंपल है ये। और रॉबिनविल टाउनशिप में न्यू जर्सी में आपका बनेगा और ये 8 अक्टूबर को इनॉग्रेट आपका होने वाला है। जैसे मैंने आपको पहले बताया, इंडिया के बाहर ये दूसरा सबसे बड़ा टेंपल है। अ, सबसे बड़ा टेंपल दुनिया इंडिया के बाहर जो है वो तो एक ही है, that is the Angkor Wat, जो कि कंबोडिया में है। और ये जो टेंपल है इसका जो डायमेंशंस की बात करें तो 255 फीट बाय 345 फीट बाय 19 फीट ये इसके डायमेंशंस हैं। और इसी के साथ दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा temple, Hindu temple outside India बनने वाला है in New Jersey in the US. अच्छा, फिर आते हैं एक और ख़बर पे जो कि एक डेवलपिंग न्यूज़ है। हरदीप निज्जर जो कि एक खालिस्तान टेररिस्ट था जिसको किलिंग हुई थी जून में इस साल, और उसको लेकर इन भाई साहब ने जो वहाँ के प्राइम मिनिस्टर उन्होंने कहा था कि इंडिया का इसमें हाथ है, उसमें इनके क्लेम पर इनको सपोर्ट मिला है। एक five eyes intelligence grouping है जिसमें कनाडा भी मेंबर है, उसने कहा है कि जो, जो डेटा इंटेलिजेंस मिला था वो फाइव आइज की तरफ से मिला था, मतलब वो सिर्फ कनाडा का नहीं कहना है, वो इन जनरल वो यहाँ पर दोस्तों जो है वो बात कर रहे हैं। इनफैक्ट वो ग्रुपिंग ने ही वो पाया था, तो इसमें ये कहना कि ये अपनी कुर्सी बचा रहे हैं वो शायद गलत हो सकता है, लेकिन इस स्टेटमेंट से जो पूरी कहानी डेवलप हो रही है उसमें हल्का सा ट्विस्ट तो ज़रूर आया है। हम बहस पे नहीं जाएंगे, हम बात करेंगे फाइव आइज़ के बारे में। फाइव आइज बेसिकली एक इंटेलिजेंस शेयरिंग अलायंस है जिसमें पांच कंट्रीज़ हैं, यूएस, यूके, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा और न्यूजीलैंड। इसका ओरिजिन हुआ था सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान 43 में। इसका नाम था ब्रूजा, ब्रिटेन यूएसए अग्रीमेंट, और बाद में इसका नाम पड़ा UK USA, that is UK USA, जो 46 में ही पड़ा। कनाडा ने इसको ज्वाइन किया 49 में, न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया ज्वाइन किया इसको 1956 में, और तब इससे नाम, इसका अलायंस का नाम जो है वो आपका फाइव आइज रखा गया है। बेसिकली ये एक तरीका है जहाँ पर जो कंट्रीज़ हैं ये अपने कम्युनिकेशन मेथड्स को, इंटेलिजेंस मेथड्स का यूज़ करती हैं। इनफैक्ट यहाँ पर एक सिग्नल इंटेलिजेंस करके इनका यूनिट है जो कि केटर करता है कि कोई इंटेलिजेंस ऐसी मिले जो ऐसी ट्रैक करें जिससे कि इनके देश को खतरा ना हो या खतरा हो, उसको ट्रैक करने के लिए ये पूरा एजेंसी आपका बना है। तो इन्हीं का डेटा जो है उसको कोट किया है, उन सोर्सेज को कोट किया है कनाडा के प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो ने। अब इस पर आगे क्या होता है हम आपको बताएंगे। हाँ, ज़रूर याद रखिएगा, एग्जाम ओरिएंटेड उस पर क्या सवाल बनेंगे या एग्जाम ओरिएंटेड क्या इन्फॉर्मेशन है उसको ही मैं इस video पे, हमारे चैनल के इस, इस शो पे आपके लिए लेकर आऊँगा। अब आते हैं दोस्तों साइंस एंड टेक पे। ओके, ये बड़ी खबर है। नासा का दोस्तों ओसिरिस रेक्स वापस आ गया है, उसकी घर वापसी हो गई है। और वो क्या लाया है साथ में? साथ में लाया है पत्थर, रॉक और मिट्टी, soil from an asteroid named Bennu. Bennu करके एक asteroid है, वहाँ पर ये गए थे, ये प्रोब गया था और वहाँ से आठ साल के कठिन सफ़र के बाद ये वापस लैंड किया है और ये सारे रॉक और सॉइल को वहाँ से दोस्तों आपका लाया है। तो नासा का जो ओसिरिस आर ई एक्स है वो रिसेंटली, और करेक्शन कर लीजिएगा, सात साल का मिशन था asteroid bennu का, वहाँ से वापस आया है और कई सैंपल्स लाया है। स्पेसक्राफ्ट लॉन्च हुआ था सितंबर 8 2016 को from Cape Canaveral Space Force Base in Florida and land किया ये यूटा डेजर्ट में ऑफ द यूएसए और वहाँ पर इन सैंपल्स को देखा गया है। सबसे पहले तो एक चीज़ जो बहुत बेसिक है कि यार bennu नाम है asteroid का, लेकिन asteroid होता क्या है? अगर हम दोस्तों बात करें asteroid का, तो asteroid एक बहुत ही छोटे से रॉकी ऑब्जेक्ट्स होते हैं जो कि जनरली जो सन का ऑर्बिट होता है उसमें पाए जाते हैं। कई केसेस में अर्थ और अदर प्लैनेट्स के ऑर्बिट में भी इसको हम देख सकते हैं, लेकिन अगर मेजॉरिटी की बात करें तो मेजॉरिटी पाए जाते हैं आपके एक asteroid बेल्ट में, जो कि आपकी है बिटवीन मार्स एंड जुपिटर। उस बेल्ट में ये खास तौर पे आपके पाए जाते हैं। asteroid जो है उन्हें कहा जाता है कि जब सोलर सिस्टम हमारा बना था तो उसके शुरुआत से हैं, वो उससे जो टुकड़े हुए बिग बैंग के बाद जो टुकड़े हुए और जो रॉक बचे उनका है। और अगर इनकी हम स्टडी करते हैं तो जो ओरिजिन है, जो हिस्ट्री है प्लैनेट्स का, उनकी हम स्टडी दोस्तों यहाँ पर कर पाएंगे। तो इसीलिए वहाँ से जो रॉक और जो सॉल्ट आया, जो रॉक और जो सॉइल आया है वो इंपॉर्टेंट आपका हो जाता है। स्क्रीन पे आप देख सकते हैं मटेरियल फ्रॉम bennu जो रॉक्स एंड डस्ट कलेक्टेड हुआ है वो 2020 में हुआ था। और इससे जो साइंटिस्ट है वो जो पीढ़ियां थी पहले, जो जनरेशन्स ऑफ जो डेटा है, जब सन और प्लैनेट्स फॉर्म हुए थे करीब 4.5 बिलियन ईयर्स अगो, उस डेटा को फिर वो पढ़ पाएंगे और उसको वो और रिसर्च कर पाएंगे। उसके लिए ये जो रॉक और सॉइल आया है वो इंपॉर्टेंट आपका हो जाता है। अगर हम नासा की बात करें, नासा का फुल फॉर्म है National Aeronautics and Space Administration. NASA एक यूएस स्पेस एजेंसी है जो कि साइंस टेक्नोलॉजी स्पेस टेक में फोकस करती है। 58 में फॉर्म हुई थी आपकी और बिल नेल्सन इसके जो हैं वो एडमिनिस्ट्रेटर हैं। नासा भी न्यूज़ में था बिकॉज इसने यू यूएफओस और यूपीएस यू सॉरी हाँ यूएपीस इनका एक रिपोर्ट पेश किया था, जहां पर यूपीओ यूएफओ का फुल फॉर्म है अनआइडेंटिफाइड ऑब्जेक्ट्स और यूएपी का फुल फॉर्म है अनआइडेंटिफाइड एरियल फिनोमिनास, जिसमें उन्होंने बताया था कि अभी हमारे पास एविडेंस नहीं है कि हम ये समझ पाएँ इनके बारे में, और एलियंस क्या अर्थ पे कभी आए थे, आए हैं, उसकी भी इन्होंने उस रिपोर्ट में खारिज कर कहा कि अभी सफिशिएंट डेटा हमारे पास दोस्तों जो है वो नहीं है। तो उसको लेकर नासा फिलहाल अभी न्यूज़ में भी था। अब आते हैं डिफेंस पे। जैसा कि एक रीत बन गई है, जब जब कोई खास तौर पे एयरक्राफ्ट इंडिया इंडक्ट करता है या इंडिया कमीशन करता है या इंडिया आर्मी में वो लाता है या इंडिया में आता है, तो एक सेरेमनी होती है, एक पूजा होती है बेसिकली। और इस बार भारत में एक एयरक्राफ्ट आया है जो कि कार्गो काम भी करेगा, इवैक्यूएशन काम भी करेगा और उसका नाम है C two ninety five M W. और इस एयरक्राफ्ट को फाइनली जो है उसे इंडियन एयरफोर्स में इंट्रोड्यूस कर दिया गया है। सेरेमनी हुई थी जहां पर भारत के रक्षा मंत्री जी थे और भारत के जो एयर चीफ मार्शल हैं वो भी यहां पर मौजूद थे, आर हरि कुमार। और ये हिंडन में हुआ। हिंडन क्या है? हिंडन आपका एक इंडियन एयरफोर्स का एयरबेस है जो कि गाजियाबाद में सिचुएटेड है। अब सवाल बनता है कि यहाँ क्यों हुआ? यहाँ इसलिए हुआ बिकॉज यहीं पर चल रहा है आपका भारत ड्रोन शक्ति कॉन्फ्रेंस, जहाँ पर करीब 75 ड्रोन कंपनीज आई हैं और ड्रोन को कैसे हम इंडिया का मेक, कैसे इंडिया में ड्रोन्स को हम डेवलप कर पाएँ और इंडिया को 2030 में हम एक ग्लोबल ड्रोन हब बना पाएँ, उसको लेकर ये कॉन्फ्रेंस आपका हो रहा है, ये पूरा फेस्टिवल, ये पूरा इवेंट आपका हो रहा है। तो इनको ऐड किया जाएगा। अब अगर हम सी टू नाइन्टी फाइव की बात करें तो भाई बहुत ही वर्सेटाइल एयरक्राफ्ट है। ना सिर्फ आपका ये ट्रूप्स को कैरी कर सकता है, कार्गो कैरी कर सकता है, बल्कि ये इवैक्यूएशन भी कर सकता है, मेडिकल इवैक्यूएशन भी आपका कर सकता है। अगर आपको याद होगा तो अभी सूडान, साउथ सूडान में इशू हुआ था और वहाँ पर इवैक्यूएशन हुआ था, तो वो इसका करना में करने में इसको महारत हासिल है, ये आराम से उनको कर सकता है। और वैसे भी दोस्तों काफ़ी तो हम बाहर से ला रहे हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे ये C C two ninety five aircrafts हैं जिन्हें इंडिया में अब डेवलप किया जाएगा। उसके लिए आइए चलते हैं हमारे माइंड मैप पे। तो इंडिया ने रिसीव किया है सी टू नाइन्टी फाइव को, और जो पहला उसका ट्रांच है, जो पहला उसकी खेप है, उसे रिसीव किया था स्पेन में भारत के चीफ ऑफ एयर स्टाफ ने। बेसिकली पाँच टन कैपेसिटी, पाँच टन कैपेसिटी का आपका ये होता है और एक साथ लगातार ये 11 घंटे तक फ्लाई कर सकता है, ठीक है, और हर कंडीशन में ये पिक एंड ड्रॉप कर सकता है, ये काम इसका है। uh, इंडिया में इसको क्यों लाया जा रहा है? बिकॉज इंडिया में जो अभी इवैक्यूएशन करता है या कार्गो या ट्रूप्स को जो ले जाता है उसका नाम है एवरो 748, उनको रिप्लेस करने के लिए इसको लाया गया है। और इंडिया में एक संस्था है टाटा की, Tata advance system limited TSL, वो इंडिया में इसको डेवलप आपका करेगी। तो इंडिया में डेवलप करने से एम्प्लॉयमेंट जनरेशन होगा, एमएसएमई छोटी मोटी डिफेंस कंपनीज है उनको फायदा होगा, और इंपोर्ट हमें बार बार नहीं करना पड़ेगा, इंडिया में डेवलप करेंगे और साथ ही साथ इंडिया में डिफेंस का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको भी हम फिर डेवलप कर पाएंगे। तो फाइनली इंडियन एयरफोर्स में इसको इंडक्ट आपका जो है दोस्तों वो कर दिया गया है। नेक्स्ट पे आते हैं। आरबीआई जैसा आप जानते हैं कि ना सिर्फ कमर्शियल बैंक्स को, ना सिर्फ पेमेंट स्मॉल फाइनेंस बैंक्स को, बल्कि कोऑपरेटिव बैंक्स को भी रेगुलेट करता है। और अभी कुछ दिन पहले उसने, इनफैक्ट एक दिन पहले उसने एक कोऑपरेटिव बैंक है मुंबई का, द कपोल कोऑपरेटिव बैंक, उसका लाइसेंस जो है वो कैंसिल किया है। स्क्रीन पे आप देख सकते हैं आरबीआई ने मंडे को, मतलब कल के दिन, कैंसिल किया है licence of Mumbai based Kapol cooperative bank. और ऐसा कहा जा रहा है, ऐसा उसने कहा है कि ये जो लेंडर है, लेंडर मतलब ये बैंक, इसके पास इनफ पैसा नहीं है और आगे चल के इसके अर्निंग के प्रॉस्पेक्ट्स भी आपके ना के बराबर हैं।
इस कैंसिलेशन के बाद अब ये जो बैंक है ये बिजनेस ऑफ Banking नहीं कर पाएगा, मतलब ना तो ये डिपॉजिट को एक्सेप्ट करा पाएगा और ना ही किसी को रीपे कर पाएगा डिपॉजिट या फिर किसी को लोन दे पाएगा। ये कोई भी काम आपका ये नहीं कर सकता। और इसका लाइसेंस कैंसिल किया गया है under the banking regulation act of 1949 and the RBI act of 1934। उसके अंडर इसका जो लाइसेंस है वो आपका कैंसिल कर दिया गया है। ओके, अ, एक संगठन है, अ, जो कि एयरलाइंस एसोसिएटेड है, इनफैक्ट एयरलाइन है ए आई एक्स कनेक्ट, और एक तो हम पता है एयर इंडिया। ए आई एक्स कनेक्ट जो है वो आगे चलकर एयर इंडिया का ही होने वाला है, एयर इंडिया में वो हो जाएगा बिकॉज टाटा ने अक्वायर किया है, तो इसको भी वो मर्ज कर देगा एयर इंडिया के अंदर। तो एयर इंडिया ने फिलहाल के लिए एक कोड शेयरिंग अग्रीमेंट किया है ए आई एस कनेक्ट के साथ। अब सवाल ये बनता है कि sir what is code sharing? Example के तौर पर लेट्स सपोज भोला जो कि मेरे दोस्त हैं, वो उन्होंने एयर इंडिया का फ़्लाइट लिया, उनको उसका एक सीट नंबर मिला, उसका एक कोड होता है एयरप्लेन का, लेकिन जब वो गए बैठने तो उनको लगा अरे ये तो ए आई एक्स कनेक्ट का एयर, एयर, का, का एरोप्लेन है। ये पॉसिबल तभी हो सकता है जब दोनों एयरलाइंस आपस में कोड शेयरिंग करें, ताकि वक्त आने पर अवेलेबिलिटी के बेसिस पर या फिर प्रॉब्लम के बेसिस पर हम उनको उस एयरलाइन में बिना किसी चेंज के शिफ्ट कर सकें। मतलब अगर आप शेड्यूल भी देखोगे और अगर शेड्यूल अगर एयरलाइन चेंज भी हुई है कंपनी, तो भी आपको उसी टिकट पर, उसी कोड पर, उसी पैसेंजर कोड पर, उसी एयरलाइन कोड पर आप दूसरी एयरक्राफ्ट में, दूसरी एयरलाइन की आप बैठ सकते हैं। तो वो होता है आपका एक कोड शेयरिंग अग्रीमेंट। बाहरी देशों में बहुत ही कॉमन है और इंडिया में भी ये कॉमन होता जा रहा है। तो एयर इंडिया ने कोड शेयरिंग अग्रीमेंट किया। तो स्क्रीन पे आप देख सकते हैं एक पार्टनरशिप है दो एयरलाइंस के बीच, जिसमें एक airline can place its two letter identification code on the flight schedule of another airline. और अभी ए एक्स कनेक्ट के साथ ये हुआ है जहां पर वो मर्ज हो रहा है Indian Express के साथ और एक सिंगल लो कॉस्ट कैरियर बनाया जाएगा within the Tata group's airline business. ये बहुत ही बड़ी चीज़ है। In fact I use the word it is a shot in the arm, मतलब ये बेहद ही अच्छी खबर है बिकॉज अगर हम एयरलाइंस की बात करें, ख़ास तौर पे डोमेस्टिक एयरलाइंस की बात करें, तो चाहे वो जेट एयरवेज हो या फिर अभी हाल ही में एक एयरवेज है आपका अक्सा एयरवेज। एक बहुत ही मशहूर इंडियन इन्वेस्टमेंट बैंकर थे राकेश झुंझुनवाला, जिनकी डेथ हो गई कुछ साल पहले, उनका फंडेड, उनका स्पॉन्सर्ड ये आपका एयरलाइन था और पिछले कुछ महीनों में इस एयरलाइन को अपने कई, कई जो फ्लाइट्स हैं उसको कैंसिल करना पड़ा है। उसके दो रीजंस है, एक तो फंड का क्रंच है और दूसरा बहुत सारे पायलट्स ने इनकी एयरलाइन से इस्तीफा दे दिया है, तो इनको लगातार अपने एयरलाइंस को कैंसिल करना पड़ रहा है। तो उस इन सब माहौल के बीच अगर ये मर्जर होता है, मर्जर क्या, अगर ये लॉन्च होता है तो कम से कम जो डोमेस्टिक मार्केट है एविएशन का उसको हेल्प काफ़ी हो जाएगी।
फिर आते हैं दोस्तों स्टेट पर, बड़ी इंटरेस्टिंग खबरें हैं, बहुत अतरंगी खबरें भी हैं। सबसे पहले भारत के minister of fisheries, animal husbandry and dairy Purushottam Rupala, वो पहुंचे थे आपके विशाखापत्तनम और विशाखापत्तनम में उन्होंने एक नया मरीन म्यूजियम ओपन किया है of the fish survey of India. ठीक है, इस पर्टिकुलर म्यूजियम में 200 से अधिक वैरायटीज़ की फिशेस को यहाँ पर प्रिजर्व किया गया है। अगर हम बात करें फिश सर्वे ऑफ इंडिया का, तो ये हुआ शुरू हुआ था 83 में और basically research and survey of traditional and deep sea fishing का इसका मेन फोकस है। मुंबई में हेडक्वार्टर्स हैं और मिनिस्टर और department of animal husbandry fisheries dairying इनका मिनिस्ट्री है, जिसके under fish survey of India जो है वो वर्क करता है। तो सवाल एक ही बनेगा कि जो भारत का एक modernised marine fisheries marine museum है वो कहाँ पर बना है, वो आपका विशाखापत्तनम में इनॉग्रेट किया गया है। फिर दोस्तों भारत को मिला है उसका फिफ्टी फोर्थ टाइगर रिजर्व, जिसका नाम है वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व। ये रिजर्व बट ऑब्वियस मध्य प्रदेश में है और इसके बनने के बाद अब एमपी में सात टाइगर रिजर्व्स अब हो चुके हैं। वैसे भी एमपी कहा जाता है द टाइगर स्टेट, इनकी यहाँ पर जो टाइगर संख्या है वो काफ़ी ज़्यादा है। अगर मैं उस डेटा की बात करूँगा तो स्क्रीन पे आप देख सकते हैं एमपी में as per the latest census जो टाइगर जनगण टाइगर जन जो टाइगर गणना हुई थी, अगर मैं जन यूज़ करूंगा तो हो जाएगा लोगों की गणना। टाइगर सेंसस जो हुआ था उसमें 785 एमपी में है, जो कि हाईएस्ट नंबर है टाइगर्स का इंडिया के अंदर एक स्टेट में। और सेकंड नंबर पे कर्नाटका है जहां पर 563 है और थर्ड नंबर पे जहां पर इंडिया का पहला tiger reserve Jim Corbett tiger reserve है, वहां पर 560 टाइगर रिजर्व टाइगर्स पाए जाते हैं। तो बाय अ मार्जिन एमपी जो है वहां पर मैक्सिमम टाइगर्स जो हैं वो आपके दोस्तों पाए जाते हैं। अब अगर हम बात करें इस रिजर्व की तो ये आपका एक डिस्ट्रिक्ट है सागर, दामो और नरसिंहपुर, उस डिस्ट्रिक्ट्स के एरिया में ये पाया जाएगा। इसका एरिया है 2339 स्क्वायर किलोमीटर्स। रिजर्व एरियाज की बात करें तो इसके एरिया में आता है आपका नौरादेही वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और Durgavati wild life sanctuary. Rivers कौन सी क्रॉस करती हैं? नर्मदा और यमुना। यहाँ पर पेड़ पौधे कौन से हैं? टीक का पेड़ है, साजा, धौरा, बेर और आंवला है। और आ, कौन कौन से यहाँ पर जानवर हैं? तो tiger, leopard, wolf, Indian fox, striped hyena, ये यहाँ पर जानवर जो है वो आपके पाए जाते हैं। अगर हम टाइगर रिजर्व्स की बात करें जो बाकी हैं छः, तो उनमें है कान्हा, बांधवगढ़, पेंच, पन्ना, सतपुरा और संजय डुबरी। ये छः टाइगर रिजर्व्स हैं, apart from the latest being Veerangana Durgavati tiger reserve. Okay, फिर एक इंटरेस्टिंग खबर, इंदौर का जो म्यूनिसिपालिटी है उसने कहा है कि वहाँ की इनफैक्ट मेयर ने एक प्रपोजल दिया था जो कि अब म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन में गया है, जहाँ पर कहा गया है कि वो नाम यूज़ करेंगे भारत का instead of India in whenever they use the country's name. ठीक है, तो ये प्रपोजल है, उसे अप्रूव किया इंदौर के मेयर पुष्यमित्र भार्गव ने, और उन्होंने कहा कि, और ये अब 85 मेंबर जो म्यूनिसिपल बोर्ड है कॉरपोरेशन है, उसके पास ये पहुंचा है। और वैसे भी आर्टिकल वन में कहा गया है कि इंडिया दैट इज़ भारत, तो इट इज़ इंटरचेंजेबल, हम इंडिया का भी यूज़ कर सकते हैं और हम भारत का नाम भी यूज़ कर सकते हैं। हाँ, ये ज़रूर है कि इंडिया का जो एक हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस है उसमें एक ब्रिटिश, एक कॉलोनियलिज्म का एक उसमें एक उसका एंगल है, उस लिहाज से भारत बोल सकते हैं। लेकिन भारत में, इंडिया में बहुत सारी भाषाएं हैं और भारत एक विशुद्ध हिंदी शब्द है। मेरी मातृभाषा हिंदी है तो मेरे लिए बहुत आ, मैं बहुत खुश भी हूँ कि भारत का नाम है। लेकिन अगर हम ओवरऑल बात करें तो वहाँ पर एक सवाल बनता है कि भारत का नाम कितना यूज़ करें। अगर मुझसे पूछा जाएगा तो मैं तो ऑब्वियसली बात है, मेरी मातृभाषा हिंदी है तो मैं भारत का वर्ड का यूज़ करूँगा। लेकिन हाँ, ये ज़रूर है कि उसके क्योंकि अलग अलग भाषाएं हैं अलग अलग राज्यों में, तो हम एक ऐसा नाम भी यूज़ कर सकते हैं जिस इसी वजह शायद इंडिया का नाम यूज़ रखा गया था कि इंडिया भी आप यूज़ कर, जो कि हर किसी के लिए एक बाइंडिंग फैक्टर था और किसी देशी भाषा से उसका लिंक नहीं था। तो बहुत ही अगेन कंफ्यूजिंग टॉपिक है, लेकिन इंदौर में ये क्लियरली हो गया कि वहाँ पर भारत शब्द का इस्तेमाल उनके अलग अलग रजिस्टर्स में, अलग अलग कम्युनिक में, जो भी उनका प्रेस रिलीज़ या फिर पब्लिकेशंस होगा, रिपोर्ट्स होगा, उसमें नाम यूज़ किया जाएगा। एमपी की बात करें तो दोस्तों एक समुदाय है जिनका नाम है, समुदाय कहूँ या एक लोग हैं जिन्हें कहा जाता है कोटवार। कोटवार basically keeper of mansions, keeper of castles, मतलब जो बड़े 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 जो आपके फोर्ट्स थे उनके जो वॉचमैन थे या कीपर्स थे। I not use the word watchman because वो बहुत ही कॉन्डिसेंडिंग है, लेकिन हाँ कीपर्स जो थे उनको लेकर है। तो कोटवार्स अब जो बात करें तो जनरली उन्हें विलेज लेवल पर अपॉइंट किया जाता है ताकि रेवेन्यू ऑफिशियल्स के को असिस्ट कर सकें। अब ये है इनका मेन, पहले ऐसे कहा जाता है कि they were the keepers, the watch keepers of various castles. तो उनके लिए एक योजना आई है जहां पर उनके रिटायरमेंट पर एक लाख रुपए के बेनिफिट उनको दिए जाएंगे। कोटवार जिनके पास ज़मीन नहीं है उनको दिया जाएगा आठ हज़ार रुपये per month instead of four thousand, और जिनके पास तीन एकड़ से कम है ज़मीन उनको दिया जाएगा दो हज़ार रुपये। इसके अलावा जिनके जिनके पास ज़मीन है जो कि सेवन पॉइंट फाइव करोड़ तक है उन्हें दिया जाएगा बारह सौ रुपये पर मंथ, और जिनके पास सेवन पॉइंट फाइव करोड़ से ज़्यादा है टू टेन एकर्स हैं उन्हें दिया जाएगा हज़ार रुपये पर मंथ, उसके ऊपर तो नहीं दिया जाएगा। इसके अलावा अगर उनकी जो एनुअल इनकम है उसको भी इंक्रीज़ किया जाएगा by five hundred rupees every year. तो ये सारे कंसेप्ट जो हैं शिवराज सिंह चौहान जी ने दिए हैं, और कोटवार समुदाय के लिए खासतौर पे ये जो चीज़ें हैं वो उन्होंने पेश यहाँ पर की हैं। ओके, अब आते हैं एमओयू पर। आ, दोस्तों कुछ वर्ड्स आपको पढ़ने पड़ेंगे, जैसे कि एक वर्ड है ई एम आर एस, ठीक है। अब सवाल बनता है ई एम आर एस होता क्या है। ई एम आर एस का फुल फॉर्म होता है एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल्स। भारत के ऐसे एरियाज जहां पर 50% से ज़्यादा जो वहाँ का पॉपुलेशन है वहाँ पर शेड्यूल्ड ट्राइब्स रहते हैं, वहाँ पर एक बोर्डिंग स्कूल टाइप का ये बनाएंगे, बना चुके हैं। और अभी हाल ही में इनमें से एक टीचर को तो नेशनल टीचर प्राइज़ भी मिला था। तो उन स्कूल्स के लिए एक एमओयू साइन हुआ है और जो एक सेकेंड फेज़ है of the Amazon future engineers programme for for the EMRS schools, उनके लिए ये एक एमओयू साइन हुआ है। तो National Education Society for Tribal Students and next NEST, इन्होंने कोलैबोरेट किया अमेजन इंडिया के साथ एंड लर्निंग लिंक्स फाउंडेशन के साथ। और जो फेज़ टू है अमेजन फ्यूचर इंजीनियर्स प्रोग्राम का, उसको एकलव्य स्कूल्स के लिए उन्होंने शुरू किया है, ठीक है। और कहाँ कहाँ पर शुरू हुआ है आपका? आंध्र प्रदेश, गुजरात, एमपी, उड़ीसा, राजस्थान और तेलंगाना, इन पांच राज्यों के लिए, अब छह राज्यों के लिए आपका जो है वो योजना शुरू की गई है। और इस सेकेंड फेज है, मतलब इससे पहले भी इंजीनियर्स या इंजीनियरिंग फील्ड में बढ़ावा देने के लिए ये प्रोग्राम ऑलरेडी आ चुका है। क्लास सिक्स से लेकर क्लास टेंथ तक के स्टूडेंट्स हैं, उनको एआई के बारे में, मशीन लर्निंग के बारे में, प्रोग्रामिंग के बारे में सिखाया जाएगा और ये हिस्सा होगा सीबीएसई करिकुलम का और इसे इंट्रोड्यूस किया जाएगा अगले साल, अगले फाइनेंशियल ईयर में और इन स्कूल्स में, इन स्टेट्स में, इन छः स्टेट्स में इस फेज़ टू को शुरू किया जाएगा। तो Amazon India, Learning Link Foundation और NEST, that is National Education Society for Tribal Students under Ministry of Tribal Affairs, उन्होंने इसको जो है वो अभी हाल ही में आपका स्टार्ट किया है। क्लियर है सबको? ओके। फिर दोस्तों कल के दिन ऑब्जर्व किया गया अंत्योदय दिवस, अपलिफ्टिंग द पुअर, और ये दिन याद किया जाता है as the birth anniversary of Shri Deendayal Upadhyay ji, जिनकी पैदाइश हुई थी इसी दिन 1916 में मथुरा के अंदर। और बेसिकली जो एक उनका मकसद था, जो अंडर प्रिविलेज लोग हैं उनका उत्थान करने का, उस मकसद पर यह दिवस जो है वो फोकस करता है। फिर दोस्तों आज के दिन हम ऑब्जर्व कर रहे हैं International Day for Total Elimination of Nuclear Weapons. ये दिन आज के दिन ऑब्जर्व किया जाता है और 2013 से आज के दिन इसे हम ऑब्जर्व करते हैं। अब सवाल बनता है ये दिन हमने ऑब्जर्व किया क्यों? देखिए हुआ क्या था, और ये आपका हुआ था 83 में, जब Soviet nuclear weapon early warning system, जो कि ये ट्रैक करता है कि किसी ने कोई वेपन, किसी ने कोई हमला तो नहीं किया है, जब इसने ट्रैक कर लिया था मिस्टेकनली, मतलब ये मैलफंक्शन हुआ था कि एक यूएस की बैलिस्टिक मिसाइल मॉस्को पे हमला कर रही है और न्यूक्लियर वॉर होते होते रह गई थी, तो उस चीज़ से सबक लेते हुए ऐसा एक ऐलान किया यूएन ने और 2013 में उसको उन्होंने एक्सेप्ट किया कि हम कोशिश करेंगे इस दिन पुश करने का एजेंडा कि न्यूक्लियर वेपन्स कोई भी देश के पास ना हो। इनफैक्ट जो सीटीबीटी जो आपका एक जो एनपीटी बेसिकली है, that is the non proliferation treaty, उस पर बाकी देश साइन कर ले। इंडिया साइन नहीं किया ऑफ कोर्स, बिकॉज उसका मतलब होगा कई बाउंडेशंस आएंगे, लेकिन इस दिन न्यूक्लियर वेपन्स के एलिमिनेशन की बात को पुश करता है यूएन, और ये आज के दिन जो है वो हम ऑब्जर्व कर रहे हैं। आज के दिन ही दोस्तों हम ऑब्जर्व कर रहे हैं वर्ल्ड फार्मासिस्ट डे। फार्मेसी को लेकर ये डे है और इसका थीम है फार्मेसी स्ट्रेंथनिंग हेल्थ सिस्टम्स। इसका सिग्निफिकेंस ये है कि 2009 में इसी दिन आपका एक इंटरनेशनल फार्मास्यूटिकल फेडरेशन कांग्रेस हुआ था जो कि इस्तांबुल तुर्की में ऑब्जर्व किया गया था। अगर हम बात करें इस फेडरेशन का तो ये फेडरेशन आपका जो है इसके सीईओ अभी हैं कैथरीन डगन, हेडक्वार्टर्स ये इंपॉर्टेंट ज़्यादा है, हाग नेदरलैंड्स में है और 1912 में 1912 में ऑन ट्वेंटी फिफ्थ सितंबर ये जो है आपकी फाउंड की गई थी। तो एवरी ईयर ऑन ट्वेंटी फिफ्थ सितंबर हम वर्ल्ड फार्मासिस्ट डे जो है इसको ऑब्जर्व करते हैं, बिकॉज इसी दिन 1912 में 1912 में world pharmacy international pharmaceutical federation जो है वो आपकी फॉर्म की गई थी। फिर दोस्तों बात करते हैं एशियन गेम्स की डे टू की। ओवरऑल बात करें तो इंडिया ने जीते हैं कुल मिलाकर 11 मेडल्स डे वन डे टू में। गोल्ड जीते हैं हमने दो, एक है विमेंस क्रिकेट टीम का गोल्ड, दूसरा है 10 मीटर एयर राइफल टीम का गोल्ड जिसमें तीन लोग थे, रुद्रांश पाटिल, दिव्यांग पनवर और ऐश्वर्य तोमर। सिल्वर की बात करें, सिल्वर जीता है विमेंस के 10 मीटर एयर राइफल टीम ने, रमिता जिंदल, मेहुली घोष और आशी चौकसी ने। Men's light weight double sculls rowing में जीता है अर्जुन लाल जाट, अरविंद सिंह और मेंस एट टीम ने, मतलब एक मेंस डबल स्कल्स था और एक मेंस एट टीम, दोनों ही रोइंग की है, उन्होंने हमें जीता है सिल्वर मेडल। ब्रॉन्ज की बात करें तो मेंस क्वाड्रपल स्कल टीम ने जीता है और मेंस फोर टीम ने रोइंग में जीता है bronze medal. Men's ten metre air rifle individual event में जीता है ऐश्वर्य तोमर ने। 25 मीटर रैपिड पच्चीस metre rapid fire pistol team men's event में जीता है, मेंस पेयर रोइंग में जीता है और women's ten metre air rifle में भी हमने ब्रॉन्ज में जीता है। मेरा सेशन यही होगा कि हम कम से कम गोल्ड को तो याद रखें और अगर हो सके तो सिल्वर को भी याद रखना शुरू कर दें। अभी से याद रखना शुरू कर दोगे तो बाद में आपको एक्स्ट्रा कुछ याद नहीं करना पड़ेगा। हालांकि मैं आपको अलग से एक वीडियो कर दूंगा इस पर, लेकिन मैं रिपीट फिर से करूं आपके लिए कि इंपॉर्टेंट है आपका कम से कम गोल्ड और सिल्वर को जानना। आते हैं नेक्स्ट पे, national award film maker from Malayalam cinema K G George का डेथ हुआ है एंड uh, इनका देहांत अभी हाल ही में हुआ। इनकी कई मूवीज़ का नाम है जैसे कि आपका उलकदल, ओनापदुआ, यवनिका, अदामिते वरियलु और 76 में इन्हें दोस्तों मिला था national award for the feature film Swapna Swapnanandanam. इनके लिए इनको 76 में नेशनल अवार्ड मिला था फॉर द बेस्ट फिल्म। इसके अलावा दोस्तों संजीव मंत्री नाम है इनका। संजीव मंत्री जो हैं इन्हें अपॉइंट किया गया है as the MD and CEO of ICICI Lombard और ये रिप्लेस किए हैं भार्गव दास गुप्ता को, उनकी जगह अब ये आईसीआईसीआई लंबार्ड जो कि इंश्योरेंस कंपनी है, सॉरी आईसीआईसीआई लंबार्ड जो कि एक investment and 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 banking company है, उसके ये एमडी सीईओ के तौर पे आपका काम करेंगे। फिर दोस्तों दीनदयाल उपाध्याय जी का जो है उनकी बर्थ एनिवर्सरी आज है और इसके बारे में चर्चा कर चुके हैं। मथुरा पैदाइश हुई सिक्सटीन में, सिक्सटी एट में इनका देहांत हुआ फेब्रुअरी में, इन मुजफ्फर, इनका डेथ हुआ सिक्सटी एट में। और इनके नाम पे कई योजनाएं इस देश के अंदर चलती हैं, दीनदयाल अंत्योदय योजना, दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल कौशल्य योजना या दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना, ऐसी कई योजनाएं जो हैं वो इनकी दोस्तों फिलहाल इनके नाम पर चलती हैं। फिर दोस्तों आज दो स्कीम्स की बात करेंगे। एक है pre matric scholarship scheme for SC and others and post matric scholarship scheme for SC students. Pre matric मतलब टेंथ के पहले और टेंथ के बाद। तो प्री मैट्रिक की, पोस्ट मैट्रिक की बारे बात करें तो ये सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम है जो कि सरकार और स्टेट गवर्नमेंट मिलकर करती है और ये शेड्यूल कास्ट स्टूडेंट्स के लिए है, देश के अंदर पढ़ाई करने के लिए। जो पेरेंट गार्जियन होगा अगर उसकी एनुअल इनकम ढाई लाख पर से ढाई लाख से कम है, उनके बच्चों को यहाँ पर दिया जाएगा स्कॉलरशिप। इसका मेन मकसद है कि जो एनरोलमेंट है स्कूल्स में, जो रेशियो है उसको इंक्रीज करना। टारगेट ये है कि जो ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो है, जो तादाद है, परसेंटेज है एससी स्टूडेंट्स की, उसको इंक्रीज करना, जो कि आपका 23% था, और उसको बराबर करना to the national average by financial year 25-26। ठीक है, ये टारगेट है कि जो नेशनल एवरेज है आपका उसके बराबर करना ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो को, ताकि उतने तादाद में शेड्यूल कास्ट स्टूडेंट जो हैं वो स्कूल्स में या फिर पोस्ट मैट्रिक के बाद भी पढ़ाई कंटिन्यू करें। मैट्रिक के पहले के लिए भी योजना है, इसका नाम है प्री मैट्रिक, और इसमें कहा गया है अगेन ऐसे, और ये उन किन के लिए, ये उन उनके लिए है जिनके पेरेंट, जिनके गार्जियंस जो हैं वो कोई ऐसा काम करते हैं जो कि खतरनाक है, हजार्डस, जैसे कि आ, हमारे जो सफाई कर्मचारी हैं जो कि मैनहोल में जाते हैं और जिनकी मैनुअल स्कैवेंजर जिसे कहते हैं, या फिर जो ऐसे मटेरियल्स के साथ काम करते हैं जो कि हानिकारक हैं, उनके लिए है और उनके बच्चों के लिए ये आपका प्री मैट्रिक स्कीम है। दो स्कीम्स हैं जिसको लेकर अपडेट अभी हाल ही में आपका दोस्तों आया है। इसके अलावा दोस्तों मनसुख मांडविया जी ने बहुत जल्द आने वाले दिनों में वो लॉन्च करने वाले हैं, एक तो लॉन्च करेंगे एक राष्ट्रीय नीति, एक राष्ट्रीय पॉलिसी रिसर्च डेवलपमेंट पे and innovation in pharma sector, pharma tech sector. दूसरा वो एक स्कीम लॉन्च करने वाले हैं जिसका जिक्र मेंशन बजट में हुआ था। स्कीम का नाम है scheme for promotion of research and innovation in pharma medtech sector, PRIP नाम है। इन दो चीज़ों को वो लॉन्च करने वाले हैं।
अब अगर हम बात करें तो ये इवेंट जो होगा, जो आ, जो आने वाले दिन में होने वाला है, उसे डिपार्टमेंट ऑफ फार्मास्यूटिकल कल मतलब आ, कल के दिन मतलब 26 आज के दिन सॉरी ये इवेंट आपका होगा और इंटरनेशनल सेंटर जो है वहाँ पर इवेंट होगा। और इस इन स्कीम्स का मेन मकसद है कि जो Indian pharmaceutical sector, medtech sector है, आने वाले 10 सालों में उसे इंक्रीज करना to 120 to 130 billion dollars in its total in its total total valuation, उसको लेकर इन दो चीज़ों को लॉन्च किया गया है। अब एग्जाम की बात करें तो एग्जाम में सवाल आएगा इस स्कीम को लेकर, तो आइए इसका एक बार देख लेते हैं माइंड मैप। PRIP का फुल फॉर्म है promotion of research and innovation in pharma medtech sector. Basically ये ट्रांसफॉर्म करना चाहता है इंडिया के फार्मा सेक्टर के माइंडसेट को। अभी माइंडसेट आपका है कॉस्ट बेस्ड कॉम्पिटिटिवनेस, कि कैसे हम कम कम सस्ता सस्ते प्राइस पर, कम प्राइस पर हम मेडिसिन को या फार्मा को सेल करें। लेकिन अब फोकस होना चाहिए इनोवेशन बेस्ड ग्रोथ, कैसे हम इनोवेशन पे काम करें ताकि भले प्राइस महंगा हो लेकिन इनोवेशन करें ताकि दुनिया में डिमांड हो हमारे मेडटेक सेक्टर की। टोटल जो बजट आपका है इस स्कीम का वो 5000 करोड़ का है और आने वाले पाँच सालों के लिए ये बजट आपका 24, 26 से लेकर 28 तक इसे असाइन आपका किया गया है। इसके अंदर कई एरियाज हैं जिसमें फॉर एग्जांपल केमिकल एंटिटीज़ को करना, gene therapy, medical devices using AI, orphan drug जो कि अगेन आइसोलेटेड ड्रग्स हैं, एंटी माइक्रो रेजिस्टेंस, इन सारे मुद्दों पर फोकस करना है। इसके अलावा दोस्तों इस योजना के अंडर सेंटर्स ऑफ एक्सीलेंस बनाए जाएंगे भारत के सात national institute of pharmaceutical education में, जिसके लिए 700 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। और इसके अलावा इस स्कीम के अंडर एक एम्पावर एक एम्पावर्ड कमेटी बनेगी जिसको लीड करेंगे आपके द सीईओ ऑफ नीति आयोग। तो चार बातें बड़ी इंपॉर्टेंट है, एक तो फुल फॉर्म, दूसरा बजट पाँच हज़ार करोड़ का, तीसरा मेन कंसेप्ट है कॉस्ट बेस से फोकस शिफ्ट करके इनोवेशन बेस पे लाना। तो इसके अंदर सेवन सेंटर्स एक्सीलेंस बनेंगे, बजट है 700 करोड़ का, और एक एम्पावर्ड कमेटी बनेगी जिसको लीड करेंगे the CEO of NITI Aayog, which is India's new proactive planning commission. फिर दोस्तों इंडिया यूएन ने अभी हाल ही में कैपेसिटी बिल्डिंग इनिशिएटिव को लॉन्च किया है, जिसको अभी यूएन असेंबली जो चल रही है, मीटिंग जो चल रही है आपकी न्यूयॉर्क में, वहां पर किया। बेसिकली कैसे जो ग्लोबल साउथ कंट्रीज हैं उनमें कैसे कैपेसिटी, प्रोडक्टिविटी कैसे बढ़ाएं उनको लेकर है, और इसमें इंडिया के ने कैसे इंप्रूव किया अपनी प्रोडक्टिविटी को, उस एक्सपीरियंस को यहाँ पर यूज़ किया जाएगा। इंडिया का जो एक्सपर्टीज़ है उसको यूज़ किया जाएगा। और ग्लोबल साउथ मैंने आपको कल बताया भी था, आज कल या इससे पहले बताया था, ग्लोबल साउथ में जनरली वो कंट्रीज आती हैं जो कि डेवलपिंग है, अंडर डेवलप्ड हैं, जो कि पाई जाती हैं आपकी अफ्रीका में, लैटिन अमेरिका में, करीबियन में, एशिया में। एशिया में Israel, Japan and South Korea को हटाकर, इन कंट्रीज को हटाकर, और ओशियानिया में जहां पर हम ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड को हटाकर उन सारी कंट्रीज को हम ग्लोबल साउथ कहते हैं। इसके उलट में जो यूरोपियन कंट्रीज हैं, जो नॉर्थ अमेरिकन कंट्रीज हैं, उनको हम ग्लोबल नॉर्थ कहते हैं, जो कि ज़्यादा समृद्ध हैं, ज़्यादा रिच हैं, ज़्यादा डेवलप्ड हैं। तो ये नाम थर्ड वर्ल्ड की जगह अब हम, जिसमें इंडिया भी आता है उन कंट्रीज, और इंडिया इनफैक्ट लीडर है इस, इस समूह का, उसे ग्लोबल साउथ का नाम दोस्तों जो है वो यहाँ पर दिया जाता है। फिर दोस्तों एक एलिफेंट फेस्टिवल शुरू किया गया है at the Bandhavgarh tiger reserve, जो कि एमपी में है। हम सब जानते हैं एमपी के उमरिया डिस्ट्रिक्ट में पाया जाता है। एज अ नेशनल पार्क ये वर्क कर रहा है नाइनटीन सिक्सटी नाइन, सिक्सटी एट से, और टाइगर रिजर्व के तौर पे वर्क कर रहा है 1993 से। बेसिकली इसका नाम दिया गया है बांधवगढ़ ब्रदर्स टाउन, ठीक है। ऐसा कहा जाता है कि ये एरिया जो है उसे दिया था भगवान राम ने लक्ष्मण जी को कि आप लंका पर यहाँ से वॉच करो, समझ रहे हैं, इसीलिए इस एरिया का नाम बांधवगढ़ जो है वो आपका रखा गया है। और ये खास तौर पे पॉपुलर है रॉयल बंगाल टाइगर्स के लिए। इनफैक्ट जो मैक्सिमम डेंसिटी है टाइगर्स की इंडिया में वो बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में ही आपको पाई जाती है। अब आते हैं दोस्तों हमारे होमवर्क पे। क्वेश्चन 1, एक 108 foot tall statue of revered Hindu saint Adi Shankaracharya कहाँ अनवेल हुआ है? इंडिया का पहला लाइट हाउस फेस्टिवल ऑब्जर्व कहाँ हुआ था, किस स्टेट में? इंडियन नेवी का एक वॉरशिप आने सह्याद्री है, उसे स्टेशन किया गया इंडो पैसिफिक रीजन में। ये पार्टिसिपेट कर रहा है in the inaugural trilateral maritime exercise called as alongside Royal Australian Navy and which other navy. तो ये जवाब दीजिएगा। ये दो सवालों के जवाब आपको दोस्तों जो है वो हमें देने हैं, दो तीन सवाल के जवाब आपको जो है हमें देने हैं। बाकी अगर आपको current affairs से अपडेट रहना है, मैं रेगुलर बेसिस पे दिन में करीब 10 से 15 बार अपडेट करता हूँ अपने Whatsapp ग्रुप पे, क्या क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है। उसके लिए इस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। गूगल लेंस का यूज़ करें, फ़ोन पे कैमरा का यूज़ करें, इसको स्कैन करें and you can be a part of this group. बहुत ही अच्छा कंटेंट इस ग्रुप में मिलेगा आपको और current affairs से बेस पे कंटेंट मिलेगा। बाकी टेलीग्राम ग्रुप मेरा है Explained By kush Pandey, यहाँ पर जाके पीडीएफ ले सकते हैं, पीडीएफ यहाँ मिलेगा आपको। और अगर आपको मेरे साथ जुड़ना है सोशल मीडिया पे तो मेरा ये Instagram का आईडी है टर्न ऑप्टिमिस्ट वन वन, यहाँ पर आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। Thank you so much everyone for coming. मुलाकात करते हैं अब आपसे हम uh, कल। uh, दोस्तों uh, कल के दिन मॉनेटरी पॉलिसी का वीडियो नहीं आ पाए बिकॉज ऑफ माय एंगेजमेंट्स, लेकिन हाँ आने वाले दो दिनों में वो वीडियो आ जाएगा। बाकी जो लोग इंटरव्यू की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी आज एक वीडियो आपको पेश हो जाएगा, उस वीडियो को ज़रूर आप लोग देख लीजिएगा। Thank you so much everyone for coming. Bye bye guys, take care. मुलाकात करते हैं अब आपसे हम कल। Bye bye and peace out guys, bye bye.